नमस्कार, स्वागत है। मैं हूं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग नॉर्मलाइजेशन अर्थात सामान्यीकरण के बारे में विशेष रूप से समझने के लिए उपस्थित हैं। परीक्षा का रिजल्ट आने के बाद नंबर घट जाता है या तो फिर नंबर बढ़ जाता है, इसको विशेष रूप से समझेंगे। आजकल यह जो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया है, इसकी चर्चा आम हो चुकी है। लोगों के दिमाग में, लोगों के मन में उहापोह की स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि क्या हमने इतना प्रश्न का जवाब दिया तो जब नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया होगी तो मेरा अंक घट जाएगा, या तो फिर इतना ही प्रश्न का जवाब दिया तो क्या इस स्थिति में मेरा अंक बढ़ सकता है। तो इसे बारीकी से हम लोग समझेंगे, लेकिन खास करके इस वीडियो के माध्यम से हम लोग इसी बात को समझेंगे कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा जो विशिष्ट शिक्षक यानी कि सक्षमता परीक्षा ली जा रही है विशिष्ट शिक्षक बनने के लिए, तो उसमें नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया किस प्रकार से होगी और क्या निगेटिव मार्किंग नहीं रहने के बावजूद भी अधिक प्रश्न का यदि आप जवाब दिए हैं, अटेम्प्ट किए हैं और अधिक से अधिक उन जवाब में आपका गलत प्रश्न हो चुका है, यानी कि गलत आंसर आ चुका है, तो इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, उसे भी हम लोग कुछ समझेंगे। लेकिन सबसे पहले हम उन जो विज्ञप्ति है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से जारी की गई थी, तो उसमें जो नॉर्मलाइजेशन की बात कही गई है, सबसे पहले हम लोग उसको समझते हैं। इस जो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से विज्ञप्ति जारी की गई थी विशेष शिक्षक नियमावली के लिए, तो उसमें नॉर्मलाइजेशन के संबंधित कुछ बातें अंकित की गई है, जो कि कंडिका 24 में इसका पूरी पूरी तरह से डिटेल चर्चा की गई है। 24 के को में कहा गया है कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि सीबीटी विधि से आयोजित की जाने वाली परीक्षाएं जिसमें अभ्यर्थियों की संख्या अपेक्षाकृत ज़्यादा होती है, का आयोजन एक से अधिक पालियों या तिथियों में किया जाता है। ऐसी परीक्षाओं में सामान्यतः अलग-अलग पालियों में प्रश्न पत्रों के अलग-अलग कठिनाई स्तर होने के कारण इन परीक्षार्थियों का परीक्षा फल तैयार करने के पूर्व नॉर्मलाइजेशन की विधि अपनाई जाती है, ताकि किसी विशेष पाली के अभ्यर्थियों को कोई लाभ या हानि न हो। कहने का अर्थ हो गया स्पष्ट रूप से कि जो सीबीटी बेस्ड परीक्षा होती है, इसमें यानी कि यह जो परीक्षा हुई सक्षमता परीक्षा, इसमें अभ्यर्थियों की संख्या अधिक थी, इस वजह से अलग-अलग तिथि में अलग-अलग शिफ्ट में इसकी परीक्षा ली गई। किसी शिफ्ट में यदि प्रश्न का स्तर थोड़ा इजी है या तो किसी में टफ है या तो किसी में मॉडरेट है, तो उसी में से एक एवरेज के अनुसार से जो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया निकाली जाती है उसको सामान्यीकरण की जाती है। यानी कि किसी भी पाली के विद्यार्थियों में यदि टफ जवाब दिया गया है प्रश्न का, यानी कि उसका जो स्तर टफ रखा गया है और जिसमें इजी रखा गया है तो उसके समतुल्य उसको किया जाता है। यह बातें कही गई है, यह 24 के को में था। उसके बाद खो में स्पष्ट है। इसके बाद इसलिए इस परीक्षा में भी नॉर्मलाइजेशन विधि अपनाकर परीक्षा फल प्रकाशित किया जाएगा, एक को था। उसके बाद खो में कहा गया है कि नॉर्मलाइज नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया के उपरांत अभ्यर्थी का जो भी नॉर्मलाइजेशन स्कोर होगा वही अभ्यर्थी का प्राप्तांक होगा। अभ्यर्थियों की उत्तीर्णता अथवा अनुत्तीर्णता का निर्धारण इसी प्राप्तांक के आधार पर कंडिका संख्या तीन में दिए गए उत्तीर्णांक प्रतिशत के अनुसार होगा, न कि रॉ स्कोर यानी कि सही प्रश्नों के आधार पर प्राप्त अंक के आधार पर होगा। इसके बाद गो में है, उदाहरण स्वरूप एक समझाया गया है जिसे हम लोग बोर्ड पर भी समझ लेंगे कि समान श्रेणी के अभ्यर्थी का 150 अंकों की परीक्षा में रॉ स्कोर इकसठ है तथा नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया के उपरांत उसका नॉर्मलाइज्ड स्कोर 59.10 आता है, तो निर्धारित उत्तीर्णांक यानी 150 का 40 प्रतिशत जो इसमें निर्धारित किया गया है जनरल कैटेगरी के लिए, तो उसमें 60 होना चाहिए। प्राप्त नहीं करने का कारण उस अभ्यर्थी का रिजल्ट नहीं होगा, यानी कि वे फेल हो जाएंगे। इसके बाद एक महत्वपूर्ण बातें यहाँ पे अंकित की गई है जिसे हम लोग समझेंगे, घो में अंकित है इसी का, कि यद्यपि परीक्षा में गलत उत्तर हेतु निगेटिव मार्किंग का प्रावधान नहीं है, यानी कि निगेटिव मार्किंग व्यवस्था नहीं रखी गई, लेकिन नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया में अपेक्षाकृत अधिक प्रश्नों के गलत उत्तर दिए जाने की स्थिति में नॉर्मलाइजेशन स्कोर में ऋणात्मक प्रभाव आ सकता है। यह संभावनाएं बताई गई है कि अधिक क्वेश्चन आप आपने अटेम्प्ट किया और उस स्थिति में आपका अटेम्प्ट गलत ज़्यादा साबित हुआ, तो वह नॉर्मलाइजेशन की जो प्रक्रिया अपनाई जाएगी तो उसमें उसका इफेक्ट पड़ सकता है। तो चलिए अब हम लोग यहाँ से नॉर्मलाइजेशन की जो प्रक्रिया है उसको थोड़ा सा बारीकी से समझने का प्रयास करते हैं। कुछ महत्वपूर्ण बातें मैंने पहले पर पहले से ही बोर्ड पर लिख करके रखा हूँ, इससे ज़्यादा आसान होगा, समय की बचत होगी। तो प्रश्न का स्तर हम लोग देख ही लिए थे, इजी स्तर, मॉडरेट स्तर और टफ स्तर। तो इजी स्तर कहने का अर्थ हुआ कि वैसा शिफ्ट, वैसी पाली जिसमें प्रश्न बहुत आसान पूछा गया, अधिक से अधिक विद्यार्थियों ने अधिक अंक इसमें प्राप्त किए। उसके बाद मॉडरेट स्तर यानी कि जो मध्यम स्तर है उसमें ना तो अधिक हल्का था ना तो अधिक भारी था, टफ था, यानी बीच में रखा गया था। उसके बाद एक शिफ्ट ऐसी हुई जिसमें टफ यानी कि स्तर बहुत हार्ड रखा गया प्रश्न का, तो सभी स्तर को सामान्यीकरण किया जाता है। हम लोग यहाँ पे दो पाली की चर्चा करते हैं, प्रथम पाली और द्वितीय पाली की। तो इसमें कुछ अभ्यर्थी का मैंने नाम लिख करके रखा है। राम प्रथम पाली में 130 अंक प्राप्त किया, श्याम 120, राधा एक अस्सी, गीता 100 और कमला 110 प्राप्त किया। इसके बाद द्वितीय पाली में रोहित 140 प्राप्त किया, घनश्याम 135, पंकज, अमन, सुधा 132। तो इस प्राप्तांक से आपको स्पष्ट परिलक्षित होगा, यानी कि प्रथम पाली और द्वितीय पाली पर आप ध्यान दीजिए। तो प्रथम पाली में राम 130 अंक प्राप्त करता है और रोहित 140, हाईएस्ट अंक इस प्रकार से देखकर चले, 150 अंक की परीक्षा हुई। तो यह जो प्रथम पाली की परीक्षा हुई, यह आपका समझा जाए कि यह स्तर टफ था, यानी प्रथम पाली टफ था। टफ प्रश्न के कारण से, यानी कि भारी प्रश्न के कारण से यहाँ जो अभ्यर्थी थे इन्होंने 130 हाईएस्ट ला करके उसके बाद निम्न स्तर में प्राप्तांक ला पाया। और यहाँ जो द्वितीय पाली की परीक्षा थी इसमें क्वेश्चन का जो स्तर था वह इजी अर्थात मॉडरेट भी रखा जा सकता है, मॉडरेट रखा गया यानी कि मध्यम रखा गया, जिस वजह से प्रथम पाली के अपेक्षा द्वितीय पाली में अभ्यर्थी रोहित, घनश्याम, पंकज, अमन, सुधा अधिक अंक प्राप्त किए अपेक्षाकृत। अब यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी। तो सबसे पहले यह जो प्राप्तांक है इसका टोटल निकालेंगे, यानी कि कुल योग। तो इसको जोड़ने के बाद 130, 120, 80, 100, 110, तो इसे जोड़ने के बाद आपको प्राप्त हो जाएगा 540। ठीक है, अब इसे जोड़िए, इसका कुल योग करेंगे, यानी 140, 135, 145, 138 और 132, इसका यदि आप जोड़ करते हैं तो 690 आपको प्राप्त होगा। क्लियर है? अब 540 विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, 5 लेकर के चले हैं, 1 2 3 4 5। यहाँ भी कुल विद्यार्थियों की संख्या 5 ही रखी गई है। तो यह कुल अंक निकल चुका है 540। इसका एवरेज निकालिए, यानी कि औसत निकालेंगे तो औसत के रूप में आपका प्राप्त होगा 540 बटे पाँच, इसमें भाग दे देंगे 540 में 5 से, तो यह आपका प्राप्त हो जाएगा 108। एवरेज निकल चुका है। इसी प्रकार से यहाँ आपको एवरेज निकालना है, औसत निकालना है। कुल विद्यार्थी 5 ही रखा गया है, तो 690 बटे पाँच, 690 में 5 से आप भाग देंगे तो यह 138 प्राप्त होगा। क्लियर हो चुका है। 108 और यह 138 एवरेज प्राप्त हुआ। अब इन दोनों का 108 और 138 का इसका एवरेज निकालना है। औसत बराबर 108 प्लस 138 बटे दो, दोनों जोड़ेंगे तो 246 प्राप्त होगा। जोड़ करके देख लीजिएगा, 246 बटे दो, दो से इसमें भाग देंगे तो यह 123 प्राप्त होगा। अब यहाँ पे देखा जाए कि यह जो द्वितीय पाली में एवरेज निकला 138 निकला और प्रथम पाली में एवरेज 108 निकल चुका था, और यहाँ पे 108 और 138 का एवरेज निकाले, दो से भाग दिए तो 123 प्राप्त होता है। द्वितीय पाली में एवरेज 138 है, तो 138 में यहाँ पे देख लेते हैं, 138 में आपको 123 घटा देना है, तो ऐसी स्थिति में घट करके आपका प्राप्त होगा 15। अब यह जो 15 है तो स्पष्ट है कि प्रथम पाली की जो परीक्षा हुई थी इसमें टफ क्वेश्चन पूछा गया था, और द्वितीय पाली की जो परीक्षा हुई थी इसमें मॉडरेट या तो फिर इजी पूछा गया था। तो यह जो डिफरेंस 15 आया तो टफ में सभी में आपको 15 ऐड कर देना है, 130 में 15 ऐड कर देंगे, फिर 120 में यहाँ पे आपका 15 ऐड होगा, यानी कि जोड़ते चलेंगे, यानी जो पाली टफ हुई उसमें 15 जुट जाएगा और जो पाली इजी या तो मॉडरेट थी उसमें 15 घट जाएगा। तो इसमें सभी में 15 आप जोड़ दीजिए। और यहाँ पर यह जो पार्ट है 140 में से 15 घट जाएगा, 15 घटेगा, यहाँ भी 145 में 15 घटेगा, यहाँ भी 15 घटेगा और यहाँ भी 15 घटेगा। इस प्रकार से इसको आप जोड़ेंगे तो जोड़ करके देखिए नॉर्मलाइजेशन के बाद पाँच चार एक सौ पैंतालीस हो गया। इसके बाद यह आपका प्राप्त हो जाएगा 135 और यह हो गया पंचानवे और यह 115 और यहाँ पे 125 प्राप्त हुआ। इसमें से आपको 15 घटाना है तो 15 घटा दीजिए 125, फिर 135 में 15 आप घटाइए 120, फिर 145 में 15 घटाएंगे 130 और इसके बाद 138 में फिर 15 घटाएंगे 123 और फिर यहाँ पे आप 132 में 15 घटा देंगे तो यह 117 प्राप्त हुआ। तो इस प्रकार से देखा जाए तो जिस समय अभ्यर्थी ने प्राप्तांक को प्राप्त किया तो उस स्थिति में जब नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया नहीं हुई थी तो 130 था टफ में, और जब 15 जुड़ा तो यह बढ़ करके 145 हो गया राम का। अब इसी से 145 से उसका रिजल्ट बनेगा। इसके बाद यहाँ पे द्वितीय पाली में रोहित 140 जो रॉ अंक था उसको प्राप्त किया, लेकिन जब नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया हुई तो इसमें से 15 घटा दिया गया, तो अब इसको 125 प्राप्त होता है। तो ऐसी स्थिति में राम को जिसमें टफ पाली थी उसको कम अंक प्राप्त करने के बावजूद नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया होने के बाद इसका अंक रोहित से बढ़ जाता है, 145 हो जाता है। और रोहित को 140, जब प्रारंभिक अंक था तो 140 था और 130 था, इसका कम था राम का। लेकिन जब नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया हुई तो 15 घटने के बाद राम से रोहित पिछड़ जाता है, 125 अंक प्राप्त करता है। तो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया जो सामान्यीकरण की प्रक्रिया है, समान रूप से इसी प्रक्रिया को इस सक्षमता परीक्षा में अपनाई जाएगी। और वह जो निगेटिव मार्किंग की बातें हैं वह तो है ही नहीं, लेकिन अधिक क्वेश्चन आप अटेम्प्ट किए हैं तो बोर्ड की क्या व्यवस्थाएं होती है, उनकी क्या सोच होती है। यदि निगेटिव मार्किंग को छोड़ दें और अटेम्प्ट के आधार पे अधिक प्रश्न आपने गलत कर डाला तो बोर्ड के अनुसार से हो सकता है कि वहाँ भी आपका रिजल्ट पे इफेक्ट आ सकता है। बस आज के वीडियो में हम लोग इतनी ही जानकारी प्राप्त करने के लिए उपस्थित हुए थे। Thanks for watching, good bye.